हेलो एवरिवन वेल्कम बैक तो लारेशारी अल्टैक दिस साइड निर्देशमान और आज का टॉपिक बहुत ही खास है क्योंकि आज जिस चीज पर हम डिसकुशन करने वाले हैं वो है एक करोड का बजट जी हाँ एक करोड का जो बायर है वो बहुत ज्यादा मार्केट में गूम रहा है और उनको कोई प्रोपर्टी नहीं मिल रही है चीजें जो ऑप्षन अविलेबल है वो अगेन उनको समझ नहीं आ रही है कि यार मैं एक करोड होने के बावजूद मैं यही चीज ले पा रहा हूं तो उनके लिए एक स्ट्रेजी जो है वो बताने वाला हूं कि उनको क्या करना चाहिए किस हिसाब से वो प्रोपर्टी परचेश करने चाहिए तो इसलिए वीडियो को एंड तक देखना करंट में जो ओप्षन अविलेबल है क्या करना चाहिए आपको उस हिसाब से सारी चीजे आपको कंक्लूजन के साथ बताऊंगा तो आई रिक्वेस आपका एक करोड का बजट है और आज मार्केट में देखते हैं यानि की गुर्गाओं की लोकेशन में और जब बात आती है 3BHK की कि मुझे 3BHK चीर मेरा एक करोड का बजट है तो सब की तरफ से आपको नो सुनाई देता है कि नहीं कोई भी जो 3BHK है वो 1CR के नीचे नही बीच ओफर हो रहे हैं, जिसमें किसी में कार पार्किंग है, किसी में नहीं है तो वह वाली चीज़ है तो अगर आप उस सेग्मेंट के अंदर जा सकते हो अगर आपकी investment actually और 3BHK ही देख रहे हो तो उसके अंदर अगर आप जाते हो तो near to position होने के वज़ाए से rental income आपकी जल्दी चालू हो जाएगी तो इससे आपकी जो investment एक क्रोड थी वो investment भी आपकी कम लगी और दूसरी चीज आप जो है आपका एक side income जो है वो भी start हो गया तो पहली तो आपके पास यह है दूसरा एक क्रोड के something में आपको अगर आप luxury side जाते हो तो 2BHK भी नहीं मिलता है बट 2BHK आपको कहां मिलता है वो बता देता हूँ 2BHK आपको जो है low rise floors के अंदर जो है offer हो जाता है जो की आपको affordable का एक upgraded version आप बोल सकते हो जिसके अंदर आ regular lifestyle नॉर्मल एक lifestyle जीना चारे हो तो वो जो floors है वो आपके लिए काम्याब है इन यह से luxury जो है वो आपको signature देता है और थोड़ा और ultra luxury देखोगे तो again फिर से आपका budget जो है डगमगार ने लगेगा तो वो वाली चीज आपको देखने पड़ेगी तो कुल मिला के बात यह है अब बात आती है कि आप जो strategy की बात कर रहे थे वो आप हमें बताइए कि हम क्या करें तो guys देखे अगर आपका एक क्रोड का budget है और आप आज जो है आपके पास वही बाता आपकी saving 35, 40, 50 तक है तो आज और आप जो है end use perspective से देख रहे हो या investment perspective से देख रहे हो तो उसके लि हैं क्योंकि आप एक क्रोड का budget लेके चल रहे हो तो मैं मानता हूं कि इतनी आपके पास जो है या तो saving होगी या फिर आप arrange कर सकते हैं आपकी capabilities हैं तो उस case में क्या system है payment plan यानि की payment plan जो है आज की date में बहुत main important role play करते हैं जब आप एक luxury property खरीदने जाते हो क्योंकि हमें व में कितना pay करना पड़ रहेगा और next demand मुझे कब pay करने पड़ेगी और उस इसाफ से क्या मैं capable हूँ उसके लिए अगर आप इस इसाफ से सोचोगे तो बहुत सारे लोग जो है बहुत सारी चीज़े afford कर पाएंगे क्योंकि लोगों को mind में सीधा जो है वो 2 करोड और 3 करोड कब देने हैं और बात एक मतलब मेंज चीज क्या होती है वो समझो आप वो ये कि हम जो आज कर रहे हैं या जो चीजे बचा रहे हैं बना रहे हैं वो हम हमारी family के लिए हमारे बच्चों के लिए चीजे कर रहे हैं और बच्चों की surrounding जो है आज हम जो invest कर रहे हैं एंड यू की income इतनी है और future आप देखते हैं कि मेरी इतनी income हो जाएगी for example आज आप एक लाग रुपे कमा रहे हैं चार साल बाद आप देखते हैं कि आप जो है चार लाग रुपे कमा रहे होंगे तो उस case में आप एक डेट दो लाग रुपे की M.I. afford कर सकते हो तो उस हिसाब से जो है अपनी चीजों को schedule कीजिए अब payment plan की जो मैं बात कर रहा था उसकी बता देता हूँ देखे जैसे कि four example गोद्रेज का sector 89 के अंदर एक product आने वाला है कभी भी उसका रेरा आ सकता है मतलब क तो उस case में क्या है आप यह देखे कि वहाँ पर आपको M.I.P. payment plan मिल जाता है अगर आप उसको पूरा डिस्क्राइबली समझना चाहोगे तो उसके लिए तो आपको banking person के साथ मैं coordination करवा दूगा बट अगर आप normally समझना चाहो तो 1090 का एक basic plan आप बोल सकते हो और अगर के पास वो 20-25% amount है remaining का आपका loan हो जाता तो M.I.P. का benefit यह है कि आपको जब तक OC नहीं आता तब तक आपको interest का भी one fourth part आज pay करना पड़ेगा again देना वो पूरा interest पड़ेगा जो आप bank से loan करवाते उस time पर जो देना पड़ता वही सारी चीज आपको देना उस वो part जो है interest वालो पार्ट आपको वहाँ पर भी देना पड़ेगा बट वहाँ पे आपको चार साल का time period मिल जाता है जिससे अगर आप आज उतनी income नहीं है एक करोड देड़ करोड का budget है लेकिन future में आप देख रहे हो कि हाँ मेरी जो income है वो दो करोड धाई करोड तक जो है income के according मेरा इतना budget चला जाएगा तो आप उस property में invest करो जिससे क्या होगा उससे फायदा यह होगा कि जो आपकी property के appreciation है आपने जो प्राइज क्या वो आज का लोग कर लिया और जो appreciation है वो आपके इसी साफ़े जो है grow होता जाएगा और future के अंदर जो है आप 3BHK लेना चाहें तो 3BHK के अंदर भी वो बेच के उस level के जो वही बात appreciation लेके आप 3BHK के अंदर भी convert कर सकते हैं चीजे और अगर आप जो है again same के अंदर continue करना चाहें तो कर सकते हैं क्योंकि वहाँ पर जो है 4-5-5 क्रोड के भी apartment है तो उसी level के persons जो है वहाँ पर आपकी surrounding में रहेंगे और आपके बच्चों को वैसा ही environment offer किया जाएगा तो मेरा कहने का concept यह है अगर आप एक end use perspective से कोई चीज देख रहे हो आपका budget एक करोड डेड़ करोड के something है और आप देख रहे हो कि यार मैं मेरा तो इतना ही budget मेरी budget में कुछ नहीं आता तो मैं कहूंगा एक बार हर एक project का payment plan जरूर पर चेक आउट कर लेना कि आपको आज कितना पे करना पड़ेगा next कितना पे करना पड़ेगा future में कितना पे करना पड़ेगा फिर अपनी income की तरफ कि क्या मेरी income वो gradually कैसे पे हो रही है या पिर कैसे सोड़ी इंकम जो है वो बढ़ magic है क्या मेरा कोई जो एड़ राक है वो मेर जो है चार साल में अच्छे से मलब propally establish हो जाएगा या फिर मेरे चार साल में जो आज में income inजोव या फिर कोई भी इंडेस्ट्री में हो कि मेरी income जो है वो उस लेवल पर चली जाएगी क्योंकि देखे जहां पर हम एक क्रोड के बात कर रहे हैं तो मुझे ये समझ में आता है upper middle class person जो है आज एक क्रोड के buyer की मिलब एक क्रोड का buyer जो है वो upper middle class person है जिसकी salary based पे वो जो चीज़े है वो देख रहा है तो मैं उनको यही कहूंगा कि भाई इस हिसाब से अगर आप working करते हो तो हमारी family के लिए जो चीज़े required रहेंगी future के अंदर आप आज का सोच रहे हो जो mentality है जो surrounding है उसके वज़े से कितना difference आया है उनके चीजों में उनके growth में वह आप जो है day to day life में फिर देख पाऊगे तो मैं आपको यही कहूंगा अगर आप end user हो तो प्लीज आप इस way के अंदर जो है invest करो अगर आप एक क्रोड बजट लेके चल रहे हो तो मैं सोचता हूँ कि 30-40 लाख रुपा आपके पास है और इस हिसाब से future को plan करो हर एक project को इस हिसाब से इस नजरिये से उसके payment plan को दे देखे जब आज आप जो है इसके अंदर जैसे कि 30% पे करने के बाद आपकी मैं इसका example ले रहा हूँ मैं आपको अगेन वही बात मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि आप यही खरीदो मैं इसका example ले रहा हूँ तो जैसे कि आज लगजरी के अंदर क्या system होता है 20 या 30% के बाद रीशेल ओपन हो जाती है तो उससे फायदा यह होगा कि आप कुछ टाइम के लिए जो है रखकर उसके बाद जो है अपनी यूनिट निकाल सकते हैं अब यूनिट कैसे निकालेंगे अगेन वह बात आ जाती है कि आप किसके फुरू पर्चेज कर रहे हैं और क्या वो निकलवा दो या फिर बेच दो क्योंकि इन्वेस्टर को अगेन वही बात है आप जब बेचने निकलोगे तो आप मुझे यह बताओ आपके पास क्या मार्केटिंग टीम है क्या आपके पास सेल्स टीम है जो आपके लिए वह एक यूनिट बेच देगी तो इसलिए उस माम उसे मदलब खृदवा रहे तब जितना सपोर्ट कर रहे तो क्या मैं मेरी यूनिट बेचने निकलूँगा तब वह उतना सपोर्ट करेंगे तो इस वे के अंदर सोचो समझो उस छिसी से अगर आप प्रोपर्टी परचेज कर रहे हो किसी के थुरू कर रहे हो तो फिर उस चीजे आपकी financial condition के हिसाब से आपको best से best चीज सजेस्ट की जाते हैं कि आप इस way में property लोगे तो appreciation भी कमाओगे पैसा भी कम जा रहा है और चीजे भी जो है आप अच्छी बना लोगे जिससे आपका future के अंदर जो पैसा है वो आपका अच्छा खाशा ग्रोव करेगा तो guys अ अगर आप invest करोगे तो मैं कहूंगा आप वो property भी ले पाओगे जो आप आज आपके लिए बहुत बड़ी नजर आ रही है तो वो वाली चीज भी आप जो है कर पाओगे तो जो flexible payment plans होते हैं मैं कहूंगा उनकी तरफ आप जाने की कोशिश कीजिए जिसमें investment आपकी आज कम स से कम लगे और future के अंदर जो है आप धीरे-धीरे उनको अपने हिसाब से कर पाएं और हाँ एक चीज जैसे कि मैं मेसा कहता हूं वह चीज भी ध्यान रखनी है investment वही करना जिससे आप आराम से रात को chances सो पाओना कि वह ही आप प्रिशान हो रहे हो कि मैंने यह ले लिया मैं कहूंगा मेरे भाई मत जाना उस साइड फिर अपना जो अफोड़ेबल है वह बैस्ट है बैस्ट ऑप्सन है एक्चुली क्योंकि देखिए जैसे कि एक प्रोडेक्ट के अंदर आई हुई है उसके अंदर प्री प्रोडेक्ट के अच्छा है तो अगेन अगर वह वाला क इसा तो 65 लैक में 3BHK विद कार पारकिंग तो कोई चैलेंज नहीं आएगा कल आपको रहना है तो अगेन एरिया तो अपको उतना ओफर होई रहा है तो आप रह पाओगे जितना जो है कार्पेट एरिया आप ओल्मोस देखोगे तो जो लगजरी के अंदर चीजें होती है उतना ही जो है ओल्मोस इधर भी निकल के आता है जो यूज कर सकते है आप वेरिया तो यह वाले चीज़ है तो मैं आपको यही कंसिडर करूँगा अगर आप एक क्रोड पर स्टक हो कि मैं एक क्रोड से एक रुप्या नहीं जादा जा सकता कैसे भी कर लूँ कैसे भी कहीं स से भी कुछ भी अरेंज कर लूँ पर भी मेरा एक क्रोड से जादा नहीं जा सकता तो मैं रेकमेंड करूँगा कि आप जो अभी नियर टू पजेशन कंसेक्शन अंडर कंसेक्शन प्रोडेक्ट्स हैं अफोडेबल के उनकी तरफ जाओ अगर आप जा सकते हो आपकी होके आप जो है वो चीज वर्काउट करो जिससे आप अपने वही बात है फ्यूचर के अंदर वही छोटा से एक्जामपल है समझना इस चीज को दाल रोटी हर कोई खा रहा है लेकिन जो लग्जरी फील करने वाली जो चीज होती है उसके लिए लोग जो है आज की डेट मे पहुता है ना रात देखते हैं तो वह वाली चीज है तो उस चीज को आप समझो और आज अपनी जो चीज़े है उस हिसाब से सिख्यूर करके चलो कि क्या मैं फ्यूचर में कर सकता हूं क्या नहीं कर सकता उसके बाद रियल स्टेट में investment करो मैं लिख के दे सकता हूं वहतर सकता हूं तो भाई आप एक क्रोड में ये खरीब सकते हो ये चीजें मिल सकती है और इस हिसाब से strategy बनाओ जिससे future आपका बहतरीन होके निकले तो guys I hope आपको information अच्छे से दे पाया होंगा समझा पाया होंगा कि अगर आपका एक क्रोड का budget है तो आपका mind जो हो खुल गया होगा कि कैसे आपको किधर जाना चाहिए किधर नहीं जाना चाहिए जिससे आप जो है एक सही investment कर पाऊ सही डवलपर के साथ जा पाऊ और एक अच्छी location में property ले पाऊ जिससे future में appreciation भी वे ले और आप खुद रहो तो property के अंदर वही बात है वो लग्जरी भी फील कर पाऊ तो गाइस बस इतना ही था इस वीडियो में मिलता है next वीडियो में और अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आई रिक्वेस्ट की चैनल सब्सक्राइब कर लो यार हमें आता हूं और लिटरली कए रहा हूं लोग टाइम पर ही जो चीजे जो है वो क्लोज कर लेती है उनको आज मिल रहा है जिन्हों ने लिया वो फीड कर रहे हुँ चीज को कि भाई हां मैंने आज लिया था तो आज जो है इस लेवल का अप्रिशेशन जो है वहां पर पहुच गया है तो गाइस बस इतना ही था मिलता है नेक्ट वीडियो में कोई नए इंफोमेशन के साथ या फिर किसी नए प्रोजेट के साथ या फिर किसी प्रोजेट की कंसेक्शन अपडेट के साथ तब तक के लिए गुडबाई